Namaskar Dosto, चैनल पे आपका स्वागत है एक और latest update और वीडियो के साथ। दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है सभी स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन आया है वो है आपके दिसंबर 2020 जो है एग्ज़ाम को पोस्टपोन कर दिया गया है और जो है नेक्स्ट एग्ज़ाम आपका कंडक्ट कराया जाएगा। जो भी दिसंबर में एग्ज़ाम हो रहे थे, चाहे वो फर्स्ट ईयर के हैं, चाहे सेकेंड ईयर, चाहे फाइनल ईयर के, चाहे चाहे जो भी सर्टिफिकेट डिप्लोमा के जो भी एग्ज़ाम थे आपके, जो दिसंबर में होने वाला था उसको पोस्टपोन कर दिया गया है और उसको फरवरी फर्स्ट वीक से कंडक्ट करवाया जाएगा। तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन वेबसाइट पे आ चुकी है। उसमें जो सिक्स पॉइंट है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और काफ़ी सारे स्टूडेंट को नोटिफिकेशन तो पता चल गई होगी, लेकिन कुछ कन्फ्यूजन होंगे जो इस वीडियो में मैं आपको सभी पॉइंट्स में क्लियर कर दूंगा। तो वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। इसी तरह की latest update और वीडियोज़ आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसको ज़रूर शेयर करिएगा ताकि उनको भी सारा इन्फॉर्मेशन ये सब पता चल सके और उनको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों आगे वीडियो पर चलते हैं। तो पहले जो अपडेट है दोस्तों वो नोटिफिकेशन वो IGNOU की वेबसाइट पे आ चुकी है, जहाँ पे आप न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट में देख सकते हैं। यहाँ फर्स्ट नोटिफिकेशन यहाँ पे मेंशन है। ये नोटिफिकेशन ये है स्टूडेंट इवेल्युएशन डिवीज़न जो है IGNOU हेडक्वार्टर में, वहाँ से ये रिलीज़ किया गया है। आज लगभग ये ग्यारह बारह बजे तक ये नोटिफिकेशन रिलीज़ हो गया था। तो उसमें जो इसके पहले जो नोटिफिकेशन आया है उसी के कंटिन्यूएशन में एस ने स्टूडेंट इवैल्यूएशन डिवीज़न ने नोटिफिकेशन निकाला है। पहला जो आया था लॉकडाउन के ड्यूरेशन में ही आया था, ट्वेंटी टू जुलाई को आया था, उसके बाद फिर थर्टी एट जुलाई, उसके बाद फर्स्ट अक्टूबर को, और ये फोर्थ है आपका ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर को ये रिलीज़ किया गया उसी के कंटिन्यूएशन में। ये सारे नोटिफिकेशन यहाँ पे मैं अटैच कर दे रहा हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ पे आप जाके इन सभी नोटिफिकेशन को देख पाएंगे। तो नोटिफिकेशन यहाँ पे अटैच्ड है जो जिनके कंटिन्यूएशन में इसको रिलीज़ किया गया है। तो दोस्तों जो आपका एग्ज़ाम होना था दिसंबर में, दिसंबर 2020 में, सभी प्रोग्राम्स के लिए जिनका भी चाहे फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर और सर्टिफिकेट डिप्लोमा जो भी एग्ज़ाम है सबका पोस्टपोन हो गया है। वो आपका फरवरी फर्स्ट वीक से कंडक्ट कराया जाएगा। और पहले पॉइंट पे अब चलते हैं। पहले पॉइंट पे दोस्तों जो last date for submission of था आपका जो है एग्ज़ामिनेशन फॉर्म का, ठीक है, पहले पॉइंट में एग्जामिनेशन फॉर्म का दिया है, वो आपको बढ़ा दिया गया है आपका फिफ्टींथ दिसंबर तक। ये आपको यहाँ पे एग्ज़ाम पेज पे भी दिख जाएगा, जैसे बारह अक्टूबर को ये देखिए टू फिफ्टीन दिसंबर, ये एक्सटेंडेड यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। यहाँ पे देख पाएंगे फिफ्टीन दिसंबर तक एक्सटेंड कर दिया गया है, ठीक है। बारह अक्टूबर को ये शुरू हो गया था हालांकि, तो ये यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपको। अब जो है दूसरा पॉइंट है आपका जो है Assignment सबमिशन का, चाहे ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो, वो भी पंद्रह दिसंबर तक आपका जो है एक्सटेंड कर दिया गया है। अब नोटिफिकेशन जो है आपके रीजनल सेंटर पे जारी कर दिया गया है। अब सभी रीजनल सेंटर जारी भी कर रहे हैं, जो नहीं जारी किए वो जारी करेंगे। अपने रीजनल सेंटर की वेबसाइट को देखते रहिए, उसी उसी के गाइडलाइंस के हिसाब से अपना Assignment आप सबमिट करिए। Google form, email, ऑफलाइन ऑनलाइन जैसे भी वो नोटिफिकेशन निकालेंगे उसको फॉलो करते हुए आप आराम से सबमिट करा सकते हैं। इसके साथ साथ तीसरे पॉइंट में जो है आपका Project, internship, field work, journal जो भी है आपका थ्रू ऑनलाइन ऑफलाइन जो भी है, ऑनलाइन अभी शुरू नहीं हुआ, शुरू होगा तो उसका नोटिफिकेशन मैं दे दूंगा। बाकी ऑफलाइन अभी आप करवा सकते हैं अपने रीजनल सेंटर के के थ्रू ये सब चीज़ें आप, आप कंडक्ट कर सकते हैं। तो उसका भी जो है फिफ्टींथ दिसंबर तक बढ़ा दिया गया है। अब जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है चौथा और पांचवा है उसको ज़रूर ध्यान। दोस्तों फोर्थ पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और फिफ्थ पॉइंट भी इसके साथ साथ। फोर पॉइंट को मैं समझा दूँ दोस्तों, जिन्होंने जून 2020 के लिए एग्ज़ाम फ़ीस भरा था या फिर जो दिसंबर 2020 के लिए जो है इनरोल फीस फ़ीस भर रहे हैं एग्ज़ाम देने के लिए, सभी स्टूडेंट ध्यान से सुन समझेंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का जो है जून 2020 में ड्यूरेशन ख़त्म हो गया और बहुत सारे स्टूडेंट का दिसंबर में ख़त्म हो जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट ने री एडमिशन लिया होगा जिनका जून में ख़त्म हो रहा है। तो दोस्तों सभी को बता दूं, सभी को वन टाइम मेजर काउंट करके उनको एक चांस दिया गया है और उनका जो है रजिस्ट्रेशन जून एक ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक एक्सटेंड कर दिया है। इसमें आप इसको ध्यान से समझ लीजिए, इसमें विदाउट री एडमिशन को आपको चांस दे दिया गया है, क्योंकि दिसंबर में जिनका ड्यूरेशन ख़त्म हो रहा होगा, क्योंकि दिसंबर में तो एग्ज़ाम हो नहीं रहे हैं, ये फरवरी में कंडक्ट कराया जा रहा है, तो सभी का जो है ड्यूरेशन जो है एक्सटेंड कर दिया गया, वन टाइम मेजर करते हुए जून 2021 तक एक्सटेंड कर दिया गया है। तो आपको इसमें अभी री एडमिशन विदाउट री एडमिशन को के ही एक्सटेंड कर दिया गया है इसे। तो आप इसको ध्यान से देख लीजिए, इसमें मेंशन कर दिया गया है कि जो है वन टाइम मेजर करते हुए आपको जून 2021 तक इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। और पांचवा जो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट पॉइंट है वो भी, उसको भी आप ध्यान से समझ लीजिएगा। इसमें जो कंफर्म किया गया, हालांकि पहले ही कंफर्म कर देना चाहिए, क्योंकि जब से एग्ज़ाम ट्वेल्व अक्टूबर से Exam Form भरना शुरू हो गया है, लेकिन अभी अभी इसमें जाके कंफर्म हुआ है कि जो भी स्टूडेंट अभी जून 2020 में एग्ज़ाम फ़ीस भरा था, जो कि अभी सितंबर में एग्ज़ाम कंडक्ट कर, ठीक है, तो अभी क्या है जून 2020 में काफ़ी सारे स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया है, कुछ एग्ज़ाम दिया, कुछ एग्ज़ाम छोड़ दिया, बहुत सारे स्टूडेंट ने एग्ज़ाम नहीं दिया है, तो वो सभी का जो है ऑटोमेटिकली उनको परमिट किया जाएगा दिसंबर एग्ज़ाम के लिए, जो कि कंडक्ट कराया जा रहा है आपका फरवरी 2021 में। तो आपको कोई भी एग्ज़ाम फ़ीस भरने की ज़रूरत नहीं है, विदाउट एग्ज़ाम फ़ीस भरे आप जो है आने वाले टर्म एंड एग्ज़ाम जो फरवरी 2021 में कंडक्ट कराया जाएगा उसमें आप बैठ सकते हैं। चाहे आप अपना दो चार एग्ज़ाम दिए हों, दो चार बच्चा है जिन्होंने मतलब एग्ज़ाम फ़ीस भरा था, चाहे एक दो एग्ज़ाम भी दिए हों, चाहे पूरा एग्ज़ाम न दिए हों, सभी को उनको जून में जो कि दिसंबर 2020 के एग्ज़ाम जो कंडक्ट कराया जाएगा फरवरी में चांस दिया जाएगा। और जिन्होंने कोई भी फ़ीस नहीं भरा था वो फ़ीस भर दें, उनके लिए नीचे कहा गया है कि वो फ़ीस भर देंगे और उनका भी एग्ज़ाम उनके साथ ही फरवरी में कंडक्ट कराया जाएगा। इसीलिए दोस्तों अगर आप अगर एग्ज़ाम दिए होते तो मिनिमम आपका सिक्स मंथ का थोड़ा सा वो टाइम बच जाता। बहुत सारे स्टूडेंटों ने एग्ज़ाम नहीं दिया था कि अब दिसंबर में दे लेंगे, लेकिन अभी और आगे एक्सटेंड कर दिया गया है इसको, तो थोड़ा सा इसमें नुकसान हुआ स्टूडेंट्स का। लेकिन खैर कोई बात नहीं, अभी आपको दिसंबर दिसंबर के बजाय फरवरी में एग्ज़ाम देना पड़ेगा, अपनी तैयारी जारी रखें। और लास्ट पॉइंट आप देख लेते हैं, the student who registered for term end examination June 2020 held in this September 2020 examination fee shall be adjusted against the examination fee payable term end examination 2020। तो वो सेम वही कहा गया है कि इसमें एडजस्ट कर दिया जाएगा जिन्होंने जून में भरा था एग्ज़ाम फीस और एग्जामिनेशन नहीं कर पाए थे, वो एडजस्ट कर दिया जाएगा टर्म एंड एग्ज़ाम दिसंबर 2020 के लिए। तो बस ये था दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट था ये पेज और ये नोटिफिकेशन, उसमें आप ध्यान से समझ लीजिएगा, आप खुद से भी पढ़ सकते हैं, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर कोई भी कन्फ्यूजन है, कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी कन्फ्यूजन है इससे रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं, सभी सोशल मीडिया पर मैं हूँ, वहाँ पे आप फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। हाँ, तो जवाब मैं ज़रूर देता हूँ। बस सारे नोटिफिकेशन यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा और अपने दोस्तों के साथ उसको ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर करिए ताकि उनको भी सब इन्फॉर्मेशन पता चल सके। बस यही था इस वीडियो में। नमस्कार।